रोज़ रोज़ lunch में एक ही तरह का खाना खा के हम बोर हो जाते हैं क्योंकि lunch में ज़्यादातर दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी होती है। तो चलिए आज बनाते हैं कुछ डिफरेंट। तो आज मैं बना रही हूँ साबूदाना की खीर, मूंग की सब्ज़ी और पराठे। तो सबसे पहले हम बनाते हैं साबूदाना की खीर, क्योंकि साबूदाना की खीर ठंडी अच्छी लगती है तो सबसे पहले इसे हम बना के रख लेंगे ताकि फटाफट से ठंडी हो जाए। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा कप साबूदाना और अब साबूदाना को हमें दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेना है। तो इस तरह रगड़ रगड़ के हम उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पर साबूदाना को मैंने दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है। चलिए अब इसे भीगने के लिए रख देते हैं। तो साबूदाना के अंदर पानी हमें कितना डालना है? पानी हमें साबूदाना डूब जाए उतना ही डालना है। तो यहाँ पे पानी मैंने ऐड कर दिया है और अब दो से तीन घंटे के लिए इसे हम भीगने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैं सुबह सुबह ही किचन में आ गई थी तो सबसे पहले मैंने यही काम किया है। और अब दो से तीन घंटे में मैं घर का बाकी का काम ख़त्म कर लेती हूँ और अब मैं फिर से आ गई हूँ किचन में। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं साबूदाना अच्छे से भीग गया है कि नहीं। तो ये देखिए साबूदाना अच्छे से भीग गया है, एकदम अच्छे से फूल गया है। अगर साबूदाना अच्छे से ना फूला हो तो इसे और एक घंटा हमें रख देना है भीगने के लिए। चलिए अब साबूदाना को हमें छान लेना है तो मैंने ले ली है एक छलनी और साबूदाना को इस तरह मैंने छान लिया है। और अब इसे हमें रख देना है साइड में थोड़ी देर के लिए, क्योंकि साबूदाना में जो एक्सेस वाटर है, जो एक्सेस पानी है, वो भी निकल जाए। चलिए तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लेके आ गई हूँ मूंग और मूंग मैं इस तरह की बॉटल में स्टोर करती हूँ, क्योंकि इस तरह की बॉटल में स्टोर करने से मूंग या फिर कोई भी अनाज जल्दी से बिगड़ता नहीं है, क्योंकि इस तरह की कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल एकदम एयरटाइट होती है। तो इसके अंदर आप कुछ भी भरोगे, मूंग है, चावल हो गया, मूंगफली हो गई, कुछ भी भरोगे वो बहुत टाइम तक, लंबे समय तक एकदम फ्रेश रहेगा, उसमें कीड़े वगैरह कुछ भी नहीं पड़ेंगे। तो अगर आपके पास भी इस तरह की बॉटल है तो आप भी इस तरह इसके अंदर स्टोर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप जितना मूंग ले लिया है और मूंग को मैंने अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लिया है, क्योंकि मूंग के ऊपर मिट्टी लगी होती है तो उसे भी अच्छे से वॉश करना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए मूंग वॉश हो गए हैं, अब उसके अंदर डाल देते हैं पानी। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास जितना पानी ऐड किया है, मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा आधा ग्लास जितना पानी और ऐड किया है। इसके अंदर हमें पानी की क्वांटिटी का इतना ख्याल नहीं रखना है, थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा तो चलेगा। अब थोड़ा सा नमक डाल के हम मूंग को पकने के लिए छोड़ देंगे, उसे बॉईल करने के लिए हम रख देंगे। तो यहाँ पे हमें मूंग को सिर्फ एक सीटी आने तक ही पकाना है, उतना हमें ध्यान रखना है, ज़्यादा हम उसे नहीं पकाएंगे। और अब यहाँ पे मैं लेकर आ गई हूँ दूध। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया है, ये अच्छी क्वालिटी का दूध है तो थोड़ा गाढ़ा होगा, मतलब कि इसके अंदर क्रीम ज़्यादा है, फुल फैट क्रीम वाला दूध है ये।
और एक लीटर दूध मैंने डाल दिया है पतीले के अंदर और अब दूध को हमें गर्म करने के लिए रख देना है। तो चलिए दूध को चढ़ा देते हैं गर्म करने के लिए। पहले से ही दूध को गर्म करने के लिए रख देंगे तो खीर हमारी फटाफट से बन जाएगी। यहाँ पर कुकर में भी एक सीटी आ गई है तो गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर लिया है। चलिए दूध गर्म हो रहा है तब तक हम थोड़े से ड्राई फ्रूट कट कर लेते हैं क्योंकि ये जो साबूदाना की खीर है उसके अंदर ड्राई फ्रूट का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पर दूध में मैं केसर डालना भूल गई थी क्योंकि अभी से केसर ऐड करने से दूध में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर और उसका कलर भी आ जाता है। तो एक चुटकी भर के मैंने केसर के धागे ऐड कर दिए हैं और अब ले लिए हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है, आपको जो पसंद है वो आप ड्राई फ्रूट यहाँ पे ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने काजू, बादाम और पिस्ता लिया है और मीडियम साइज़ में इसे कट कर लिया है। बहुत बारीक उसे कट नहीं करेंगे क्योंकि थोड़े से उसके पीसेस बड़े होंगे तो खाने में आएँगे, मुँह में आएँगे तो बहुत ही बढ़िया लगेंगे। यहाँ पर दूध को मैंने एक बार चला लिया है और एकदम लो फ्लेम पे उसे मैंने उबलने के लिए छोड़ दिया है। चलिए अब मैंने निकाल लिया है एक और बर्तन और इसके अंदर हम डाल देंगे घी। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के घी ले लिया है और अब इस घी के अंदर हम ड्राई फ्रूट को पहले फ्राई कर लेंगे क्योंकि ड्राई फ्रूट को इसके अंदर फ्राई करने से वो बढ़िया से क्रिस्पी हो जाएँगे। तो बीच बीच में हम दूध को भी देखते रहेंगे। चलिए घी अच्छे से गर्म हो गया है तो ड्राई फ्रूट को हम इसके अंदर फ्राई कर लेते हैं। तो एकदम लो फ्लेम पे हमें ड्राई फ्रूट को फ्राई कर लेना है। हाई फ्लेम नहीं रखेंगे वरना हमारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो जल जाएँगे। तो ये देखिए इतना सा हमें उसे फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा उसमें कलर चेंज हो जाए, गोल्डन ब्राउन हो जाए, तब तक उसे फ्राई कर लेना है। यहाँ पर ड्राई फ्रूट को मैंने निकाल लिया है और ये जो साबूदाना है उसे ऐड कर देंगे घी के अंदर और एक से दो मिनट एकदम लो फ्लेम पे इसे हमें भून लेना है। ऐसा करने से खीर में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। यहाँ पर दूध भी अच्छा खासा उबल गया है तो दूध को ऐड कर देंगे साबूदाना के अंदर। साबूदाना की खीर थोड़ी सी गाढ़ी होती है तो इसे हमें अच्छे से पकाना होगा क्योंकि अभी आप देखोगे तो खीर आपको बहुत ही पतली लगेगी। ये देखिए आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए खीर बहुत ही पतली है। तो ये जो खीर है वो थोड़ी सी गाढ़ी अच्छी लगती है। तो इसे गाढ़ा करने के लिए हमें इसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं करना है, इसे हमें अच्छे से पकाना है तो वो अपने आप ही गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए पहले हम इसके अंदर चीनी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा कप चीनी ली है। अगर आपको थोड़ा सा मीठा पसंद है ज़्यादा तो आप चीनी थोड़ी सी ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। और अब इस स्टेज पे इसके अंदर हम इलायची का पाउडर भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन इलायची ले ली है और इसके अंदर थोड़ी सी चीनी डालकर मैंने इलायची को पीस लिया है ताकि एकदम महीन पीस जाए। इलायची का पाउडर भी हम अभी ऐड कर देंगे ताकि खीर हमारी जितनी उबलेगी उतना ही इलायची का फ्लेवर उसके अंदर बैठ जाएगा और खीर हमारी बहुत ही tasty बन करके रेडी होगी। तो चलिए पाउडर मैंने रेडी कर लिया है और खीर के अंदर हम इसे भी ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे पकने के लिए छोड़ देना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भी पका सकते हो। पाँच से छः मिनट में ये खीर अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी, लेकिन मुझे और भी कुछ काम था तो मैंने इसे एकदम लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दिया है।
और यहाँ पे मैं गूंथ रही हूँ पराठे के लिए आटा तो मैंने थोड़ा सा गेहूँ का आटा ले लिया है बारीक वाला, थोड़ा सा नमक और दो से तीन चम्मच जितना मैंने ऑयल ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और पानी से आटा मैंने गूँथ लिया है। एकदम सॉफ्ट आटा नहीं गूँथेंगे हम, थोड़ा सा मीडियम गूँथेंगे, जितना हम रोटी के लिए गूँथते हैं उससे थोड़ा सा हार्ड होगा। तो पराठे हमारे बहुत ही बढ़िया बनेंगे। तो चलिए आटा भी हमारा गूँथ करके रेडी है, इसे अब ढक कर हम रेस्ट करने के लिए रख देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए। चलिए अब खीर को भी एक बार चेक कर लेते हैं कि कितनी गाढ़ी हुई है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए खीर अच्छे से गाढ़ी हो गई है। अगर आपको इससे भी ज़्यादा गाढ़ी खीर पसंद है तो आप इसे और थोड़ी देर पका सकते हो, लेकिन खीर जितनी ठंडी होगी उतनी गाढ़ी होती जाएगी, तो इसे और पकाएंगे तो बहुत ही गाढ़ी हो जाएगी। तो इतनी गाढ़ी खीर एकदम परफेक्ट है। तो ये देखिए एकदम मज़ेदार सी खीर हमारी बन करके रेडी है। अब इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं क्योंकि इसे फ्रिज में रखना है हमें। तो एक पतीली में मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है और ये जो खीर वाला बर्तन है उसके अंदर रख दिया है ताकि खीर फटाफट से ठंडी हो जाए, मतलब कि रूम टेम्परेचर पे आ जाए। उसके बाद मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी। चलिए तब तक हम मूंग की सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने तीन से चार चम्मच जितना तेल ले लिया है और यहाँ पे आपको मैं दिखाती हूँ कि मूंग हमारे कितने पके होने चाहिए। तो मूंग को पहले छान लेना है और ये देखिए मूंग हमारे एकदम सॉफ्ट नहीं है और एकदम हार्ड भी नहीं है, इस तरह से टूटने चाहिए। यहाँ पर तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है तो उसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के राई, एक चम्मच ज़ीरा, चार से पाँच करी पत्ते मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं और अब डाल दिए हैं हींग एक छोटी चम्मच भर के, थोड़ी सी हल्दी और एक चम्मच भर के लाल मिर्च ऐड कर देंगे और तुरंत ही डाल देंगे ये मूंग और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये वाली सब्ज़ी मैं ड्राई बना रही हूँ क्योंकि हमारे घर में ये सब्ज़ी ड्राई ही अच्छी लगती है सबको, तो मैंने इसे ड्राई बनाया है। अगर आपको थोड़ी सी सॉफ्ट पसंद है तो आप एक सीटी और लगा सकते हो। और अब इसके अंदर डालूंगी मैं एक स्पेशल मसाला। तो इसके अंदर मैंने ऐड किया है दो चम्मच भर के अचार का मसाला, जो खट्टे अचार का मसाला आता है वो। ये मसाला ऐड करने से सब्ज़ी का टेस्ट एकदम डिफरेंट आता है, सब्ज़ी बहुत ही चटपटी बनती है। तो अगर आपके पास है तो ये ज़रूर ऐड करें, अगर आपके पास नहीं है तो एक चम्मच भर के गरम मसाला और आधा चम्मच भर के चाट मसाला डाल दीजिए तो भी इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। चलिए किचन मैंने थोड़ा बहुत साफ़ कर लिया है और अब बना लेते हैं पराठे। तो तवा मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए और अब सारी तैयारी मैंने यहाँ पे कर ली है पराठा बनाने की और फटाफट से बना लेते हैं पराठा। तो सबसे पहले हमें ये जो आटा हमने लगा कर रखा था उसे थोड़ा सा गूंथना है। ऐसा करने से पराठे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो एक से दो चम्मच जितना मैंने तेल आटे के ऊपर डाल दिया है और इस तरह अच्छे से इसे मसल लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आटा हमारा कितना लाइट और कितना सॉफ्ट बन गया है। तो चलिए अब बना लेते हैं पराठे। तो आज मैं सिंपल पराठे नहीं बना रही हूँ, मैं बना रही हूँ पड़ वाले पराठे, यानी कि लेयर वाले पराठे। हमारे यहाँ गुजरात में इसे पड़ वाले पराठे बोलते हैं। तो एक रोटी बेल लेनी है, उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है, उसे एक बार फोल्ड कर देना है, फिर से एक बार थोड़ा सा ऑयल लगा के फिर से एक बार फोल्ड कर देना है। ऐसा करने से ये पराठा जो है वो त्रिकोण शेप का बन के रेडी होगा और अच्छे से इसमें पड़ निकलेंगे। तो यहाँ पे तवे को अच्छे से गर्म होने देना है, उसके बाद ही इसके ऊपर हम पराठा रखेंगे और दोनों तरफ से पहले पराठे को सेक लेंगे, उसके बाद ऑयल लगा के फिर से अच्छे से सेक लेंगे।
तो इस तरह का गोल्डन ब्राउन होने तक हमें उसे सेक लेना है। तो आप देख सकते हो कि पराठा हमारा कितना फूला फूला बना है, उसके सारे लेयर अच्छे से खुल गए हैं। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने सारे पराठे रेडी कर लिए हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट पराठा हमारा बन करके रेडी हुआ है। खाने में एकदम सॉफ्ट लगता है क्योंकि आटा हमने अच्छे से सॉफ्ट गूंथा था और पराठा हमने पड़ वाला बनाया है, तो ये पड़ वाला पराठा बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो इस तरह से सारे पराठे मैंने बना करके रेडी कर लिए हैं। सारे पराठे बन जाए उसके बाद हम सर्व कर लेंगे थाली। तो यहाँ पे सारे पराठे मैंने बना लिए हैं और ये जो खीर है वो अच्छी खासी ठंडी हो गई है, तो उसके ऊपर मैंने डाल दिए हैं थोड़े से ड्राई रोज़ पेटल्स और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए खीर हमारी अच्छी खासी गाढ़ी भी हो गई है। चलिए अब थाली को सर्व कर लेते हैं। तो आज की lunch थाली में है चटपटी मूंग की सब्ज़ी, साबूदाना की खीर, पराठे और सैलेड। तो ये थाली बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही tasty लगती है। तो आपको आज की थाली की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।